एक नगर में एक लालची आदमी रहता था. अपार धन संपदा होने के बाद भी उसे हर समय और अधिक धन प्राप्ति की लालसा रहती थी. एक बार नगर में एक चमतकारी बाबा का आगमन हुआ. लालची व्यक्ति को जब उनके चमतकारों के बारे में पता चला तो वह दोड़ा दोड़ा उनके पास गया और उन्हें अपने घर आमंत्रित कर उनकी अच्छी सेवा की. सेवा से प्रसन होकर नगर से जाने. से पूर्व बाबा ने उसे चार दीपक दिये. चारों दीपक दे कर बाबा ने उसे बताया, पुत्र, जब भी तुम्हें धन की आवश्यक्ता हो, तो पहला दीपक जला लेना और पूर्व दिशा में चलते जाना. जहां दीपक बुझ जाए, उस जगह की जमीन खोद लेन वहां तुम्हें धन की प्राप्ती होगी, उसके उपरांत पुनह तुम्हें धन की आवश्यक्ता हुई, तो दूसरा दीपक जला लेना, जिसे लेकर पश्चिम दिशा में तब तक चलते जाना, जब तक वह बुझ ना जाए, उस स्थान से जमीन में घड़ी अपार धन तुम्हें प्राप्त होगा, धन की तुम्हारी आवश्यक्ता तब भी पूरी ना हो, तो तीसरा दीपक जला कर दक्षन दिशा में चलते जाना, जहां दीपक बुझे, वहां की जमीन खोद कर वहां का धन प्राप्त कर लेना, अंत में तुम्हारे पास एक दीपक और एक द लालची व्यक्ति ने पहला दीपक जला लिया और धन की तलाश में पूर्व दिशा की ओर चल पड़ा। एक सुनसान स्थान में दूसरा दीपक बुझ गया। लालची व्यक्ति ने वहां की जमीन खो दी। उसे वहां एक संदूक मिला जो सोने के सिक्कों से भरा हुआ था। लालची व्यक्ति ने वह संदूक उसी गढ़े में बाद में ले जाने के लिए छोड़ दिया. अब उसने तीसरा दीपक जलाया और दक्षन दिशा की ओर बढ़ गया. वह दीपक एक पेड़ के नीचे बुझा. वहां जमीन के नीचे लालची व्यक्ति को एक घड़ा मिला, जिसमें हीरे मोती भरे हुए थे. इतना धन प्राप्त कर लालची व्यक्ति प्रसन्न तो बहुत हुआ, किन्तु उसका लालच और बढ़ गया. वह अंतिम दीपक जलाकर उत्तर दिशा में जाने का विचार करने लगा, जिसके लिए उसे बाबा ने मना किया था. किन्तु ल जाकर उससे पहले उस धन को अपने कबजे में ले लेना चाहिए. उसके बाद सारा जीवन मैं एशो आराम से बिताओंगा. उसने अंतिम दीपक जला लिया और उत्तर दिशा में बढ़ने लगा. चलते चलते वह एक महल के सामने पहुँचा. वहां पहुँचते ही दीपक बुझ गया. दीपक बुझने के बाद लालची व्यक्ति ने महल का द्वार खोल लिया और महल के भीतर प्रवेश कर महल के कक्षों में धन की तलाश करने लगा. एक कक्ष में उसे हीरे जवाहरातों का भंडार मिला, जिन्हें देख उसकी आँखें चौंधियां गई. एक अन्य द्वार खोल लिया. वहां उसे एक व्रिद्ध व्यक्ति चक्की पीस्ता हुआ दिखाई पड़ा. लालची व्यक्ति ने उससे पूछा, यहां कैसे पहुचे बाबा? क्या थोड़ी देर तुम चक्की चलाओगे? मैं जरा सांस ले लूँ. फिर तुम्हें पूरी बा जाप्त हो जाएगी कि इस महल में धन कहां कहां छुपा है और उसकी बात मानकर वह चक्की चलाने लगा. इधर व्रिद्ध व्यक्ति उठ खड़ा हुआ और गहरी सांस लेकर व्रिद्ध व्यक्ति आगे बोला. बाबा की बात न मानकर मैं भी लालचवश आखिरी दीपक ज तब से यहां चक्की चला रहा हूँ, मेरी पूरी जवानी चक्की चलाते चलाते निकल गई. इतना कहकर व्रिद्ध व्यक्ति वहां से जाने लगा. जाते जाते यह बताते जाओ कि इस चक्की से छुटकारा कैसे मिलेगा? लालची व्यक्ति पीछे से चिलाया, जब तक मेर और तुम्हारे जैसा कोई व्यक्ति लालच में अंधा होकर यहां नहीं आएगा, तुम्हें इस चक्की से छुटकारा नहीं मिलेगा. इतना कहकर व्रिद्ध व्यक्ति चला गया. लालची व्यक्ति चक्की पीस्ता और खुद को कोस्ता रह गया.